दोस्तों बात करें जो मेरे हाथ में फोन है, इसका सक्सेसर यहाँ पे आने नहीं वाला। अगर इस फोन को नहीं पहचाना तो यह Samsung का galaxy S21 FE। और जहां तक rumors रिपोर्ट्स वगैरह चल रही है तो लग रहा है कि S22 FE शायद इस साल आपको देखने को ना मिले। इसके साथ ही यहाँ तक तो ये भी कंफर्म है Samsung का galaxy A74 भी देखने को नहीं मिले। और यही बात हो जाती है यार यहाँ पे कि ये Samsung वाले मोबाइल फोन्स को यहाँ पे किल कर रहे हैं। और सिर्फ ऐसा नहीं कि अभी ये कर रहा है यार, कुछ समय पहले याद है Samsung की galaxy Note लाइनअप को खत्म कर दिया था Samsung ने। अब Note series आती नहीं, जबकि वो इतनी पॉपुलर सीरीज थी, उसका इतना सेपरेट फैन बेस था। ऐसी बात करें तो यहाँ पे Samsung की ए सीरीज के भी मल्टीपल प्रोडक्ट्स ऑलरेडी कैंसिल हो चुके हैं। मतलब 2019 में Samsung की ए सीरीज में 9 फोन आते थे, A10, A20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90। जी हाँ, इन 9 सीरीज को ना खत्म करते करते बहुत कम आ गया। यहां तक कि A80 जैसा फोन जो कि इतना ज्यादा इनोवेटिव था, ट्रूली बेजललेस डिजाइन था, रोटेटिंग कैमरा था, और बाद में सेल डिस्काउंट में से तो बहुत लोगों ने यहाँ पे खरीदा है, लेकिन इन सब के सभी फोन्स को यहाँ पे डिसकंटिन्यू कर दिया। और आने वाले समय में शायद पता A10, A30, A50 यही सभी देखने को मिले, क्योंकि ये कहानी चल रही है Samsung की। और देखा तो एक एक करके फोन्स को यहाँ पे किल कर रही है। लेकिन कभी सोचा कि Samsung वाले इतने सारे फोन्स को यहाँ पे किल क्यों करते जा रहे हैं? वेल, इस वीडियो में इसी के बारे में बात करते हैं। पसंद आया लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो सीधे। अब सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि Samsung की यहाँ पे स्ट्रेटेजी यहाँ पर क्या चल रही है। देखो, Samsung अपने पूरे पोर्टफोलियो को बहुत ज्यादा स्ट्रीमलाइन करना चाहती है और उनमें से उन फोन्स को यहाँ पे हटा देना चाहती है जो फोन्स उनके इतने ज्यादा चलते नहीं है। यानी कि ए सीरीज में उन्होंने बहुत सारे फोन निकाले, ऑफलाइन में ट्राई करे, और उन्होंने देखा कि जो फोन यहाँ पे मार्केट में चल रहा है उस पर ज्यादा फोकस करो और जो फोन मार्केट में नहीं चल रहा उसके ऊपर थोड़ा कम फोकस करो। इसलिए galaxy A80 को वो रिस्पॉन्स नहीं मिला, वो हटा दिया। ऐसी ए सीरीज में A50 series और A70 series है, उन्होंने A53, A73 लगभग आसपास ही लॉन्च करे। लेकिन क्या हुआ, A53 ज्यादा बिका यहाँ पे, A73 वो सेल्स ग्रैब नहीं कर पाया और ये सिलसिला लंबे समय तक चल रहा है। और ये देख के उन्हें लगता है कि फालतू में ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्ट निकालने से बेटर ये है कि उन्हीं प्रोडक्ट्स के ऊपर फोकस किया जाए जो मार्केट में उनके बिक सकते हैं या फिर जिनकी यहाँ पे डिमांड है, जिसमें वो अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। फालतू में बहुत सारी चीजें निकालने से कहीं ना कहीं उनके पास बहुत सारे यूनिट्स अनसोल्ड रह जाती है, जिसे बाद में उन्हें बेच पाना काफी ज्यादा मुश्किल पड़ जाता है। ये एक काफी बड़ी दिक्कत है। हालांकि Note series का एग्जाम्पल अलग था, Note series को वो एग्जैक्टली में कंबाइन करना चाहते थे galaxy S लाइनअप में, यानी कि Note series को खत्म करके S series के अंदर इंप्लीमेंट कर दो, जिसके अंदर जो अल्ट्रा वर्जन होगा वहां पे आपको S Pen वगैरह सब देखने को मिल जाएगा, लेकिन नीचे वाले मॉडल S series के होंगे। और इससे उनको बेनिफिट ये मिला कि एक जैसे फोन साल में दो बार लॉन्च करने से बेटर है कि साल में पहली बार एक S series का फोन लॉन्च कर देंगे जिसमें S Pen वगैरह सब आ जाएगा, और बाद में आगे चल के अपना फ्लिप और फोल्ड लॉन्च करेंगे जहां पर ये अपने इनोवेशन वाले चीजों को दिखा सकते हैं लोगों को। यानी कि दो सेपरेट लॉन्चेस उन्होंने यहां पर कर दिए। ये चीज Samsung ने करे। और वहीं बात करें FE series के साथ उन्होंने क्या किया, देखो Samsung की FE series तो काफी अच्छी थी, लेकिन FE series के अंदर पता है प्रॉब्लम यहाँ पे क्या रह गई कि उसकी लॉन्च की टाइमिंग बड़ी गड़बड़ है। देखो S21 FE कब आया था, जब S22 launch होने वाला था उससे ठीक एक महीने पहले S21 FE आता है। कुछ लोग S21 FE को ले लेते हैं क्योंकि फैन एडिशन रहता है, इसके अंदर आपको वो सारे फीचर मिल रहे थे जो आपको एक फ्लैगशिप के अंदर देखने को मिलते हैं, लेकिन कुछ चीजों में कॉस्ट कटिंग कर दिया, जैसे बिल्ड क्वालिटी में पीछे प्लास्टिक दे दिया। लेकिन इससे इंपैक्ट ये पड़ा कि कुछ लोगों ने यहाँ पे जो S22 लेने वाले थे उसके बाद उन्होंने FE ले लिया। ठीक है, शुरुआत में कुछ बिक गए, उसके बाद जब S22 की लाइनअप आ गई ना तो जो लोग FE लेने वाले थे ना वो लोग S22 के पीछे भागने लगे और ये बीच में एक ऐसी पोजीशन पर आ गया ना ये इधर का ना उधर का, क्योंकि सस्ते में A50 series वगैरह के ऊपर जाना पसंद किया, महंगे में S22 के ऊपर जाना पसंद किया और बीच में यार एक ऐसा फोन बच के रह गया यहाँ पर ये कि Samsung को समझ में नहीं आया कि इसे यहाँ पे कैसे निकाला जाए। इसलिए बाद में आगे चल के डिस्काउंट वगैरह में इसको काफी ज्यादा निकालने की कोशिश करी। ये कहानी थी यहाँ पे FE series की। और देखा तो यही एक चीज चल रही है अभी के समय में। Samsung दो बड़े मेजर प्रोडक्ट लॉन्च करता है, एक साल की शुरुआत में करता है जहां पे एस सीरीज को निकालता है, बाद में अपना हाईटेक प्रोडक्ट शोकेस करता है जहां पे फ्लिप और फोल्ड दिखाता है। वो ये दिखाना चाहता है कि हम कितना इनोवेट कर सकते हैं और इसके बीच में ये अपने कुछ ए सीरीज के फोन यहाँ पे फिट करता है और मार्केट की डिमांड के हिसाब से region wise F series, M series ये सब यहाँ पे निकालता है। कुल मिला के बात करें जब Samsung पहले बहुत सारे फोन्स बना रहा था ना, अब सिर्फ उन्हीं पर ही यहाँ पे फोकस करना चाहता है जो एग्जैक्टली में यहाँ पे चल सकते हैं, मार्केट में उसके लिए प्रॉफिट ग्रैब कर सकते हैं। और एक और इसके पीछे का रीजन यहाँ पर यह कि यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट भी Samsung को प्रोवाइड करना आसान पड़ेगा। देखो Samsung के साथ बात यह है कि Samsung यहाँ पे सॉफ्टवेयर अपडेट प्रॉमिस करता है और लंबे समय तक सॉफ्टवेयर का सपोर्ट यहाँ पर निकालता है। लेकिन एक बात यहाँ पे Samsung के साथ है कि लगभग सभी फोन्स को अच्छे तरीके से अपडेट प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन प्रॉब्लम पता क्या है, जब आपके पास बहुत सारे फोन्स होते हैं ना तब हर फोन को लंबे समय तक अपडेट दे पाना काफी मुश्किल हो जाता है और उसमें रिसोर्सेज काफी ज्यादा जाते हैं और एक प्रॉब्लम आ जाती है कि नए फोन आ रहे हैं उसको सॉफ्टवेयर अपडेट जल्दी दे या फिर नए फोन के ऊपर काम करें, फिर पुराने बहुत सारे फोन बचे उनको अपडेट दे। इसलिए उन्होंने ये डिसाइड किया कि अब से हम कम फोन्स को लॉन्च करेंगे ताकि हम जल्दी से जल्दी ज्यादातर फोन्स तक अपडेट पहुंचा पाए। यही Apple करता है। Apple का प्रोडक्ट पोर्टफोलियो बहुत लिमिटेड है और उन्हें सिर्फ लिमिटेड आईफोन्स के लिए यहाँ पे सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, इसलिए वो बहुत जल्दी सबके लिए एक साथ डेवलप कर सकते हैं। Samsung भी काम कर सकता है उसके पास भी लिमिटेड फोन्स हो और यही एक रीजन कि इस बार वो थोड़ा सा लिमिटेड जाने की कोशिश यहाँ पे कर रहे हैं। और एक और पीछे का कारण यहाँ पे Samsung के साथ यही है कि यहाँ पे Supply Chain, जब उसके पास लिमिटेड पार्ट्स लिमिटेड कंपोनेंट्स आ रहे हैं ना, उसको वो एफिशिएंट तरीके से यूज करना चाहता है। उसको वो ऐसे यूज नहीं करना चाहता कि उसने पास जो पार्ट्स कंपोनेंट्स पड़े उसका यूज करके उसने फोन्स बनाकर रख दिए फिर वो बिक नहीं रहा है। यहाँ तक कि अगर वो अच्छे तरीके से लिमिटेड फोन्स के ऊपर काम कर रहा है तो क्वालिटी कंट्रोल भी अच्छा रख सकता है, जिससे लोगों को आगे चल के किसी टाइप के इश्यूज देखने को ना मिले हार्डवेयर रिलेटेड मोबाइल फोन्स में। और देखा है तो पीछे जो स्ट्रॉन्ग Supply Chain उन्होंने कर रखी है ना वो भी काफी बड़ा फैक्टर है। और देखा है तो पिछले कुछ समय में Samsung को इसका बेनिफिट इंडिया में मिला। देखो इंडिया में अभी लास्ट क्वार्टर के अंदर ये लोग नंबर वन हो गए और एक पीछे का रीजन है कि फेस्टिव सीजन में उन्हें बहुत जबरदस्त बूस्ट मिला, जबकि Xiaomi और Realme जैसे ब्रांड्स यहाँ पे वो बूस्ट नहीं ले पाए। इवन एक बात बताऊं Samsung की, यहाँ पे ऑफलाइन की प्रेजेंस का काफी ज्यादा बेनिफिट उन्हें मिलता है और ऑफलाइन से उन्हें पता चलता है कि यहाँ पे कौन से फोन यहाँ चल रहे हैं और कौन से फोन को यहाँ पे निकाल सकते हैं। और Samsung के फोन ऐसे रहते हैं जो मार्केट में देखा तो अपने नाम के कारण यहाँ पर बिकते हैं और इसी ब्रांड वैल्यू को वो मेंटेन करना चाहता है और इसी लिमिटेड में वो फोन्स को निकालना चाहता है जो यहाँ पर उसके यहाँ पर बिकते रहे। तो देखा है तो बेसिकली ये कुछ कारण है जिनसे Samsung देखा तो अपने फोन्स को यहाँ पे किल कर रहा है, लेकिन वो सिर्फ उन्हीं फोन्स को यहाँ पे किल कर रहा है जो देखा जाए तो उतने अच्छे नहीं थे या फिर जो कस्टमर्स उन्हें लेना यहाँ पे इतना पसंद नहीं करते थे।
A73 काफी अच्छा एग्जाम्पल है, हालांकि फोन अच्छा था लेकिन बात यह कि प्राइस पॉइंट थोड़ा ज्यादा था और ए सीरीज वाले के ऊपर जाना थोड़ा पसंद किया। ऐसे ही S21 FE था, यहाँ पे देखा तो S22 के पीछे जाना पसंद किया। ये एक कहानी Samsung के साथ है और इन्हीं कुछ लिमिटेड रीजंस के साथ जो Samsung है वो यहाँ पे ये काम कर रही है। बाय द वे क्या लगता है आप लोगों को, क्या आगे चल के Samsung अपनी FE सीरीज और इन सब चीजों को रिवाइव करेगी या फिर इसी तरीके से यहाँ पे चलेगी? और अब धीरे धीरे जहां पहले बहुत सारे फोन्स लॉन्च करती थी और कम करना शुरू किया, तो हो सकता है आने वाले फ्यूचर में और कम फोन लॉन्चेस आपको Samsung के देखने को मिले। क्योंकि एक जमाना मेरे को याद है 2020, 2021 में बहुत सारे Samsung के फोन्स आते थे, अब बहुत कम कर दिया उन्होंने काम। देखने वाली बात है कि आने वाला फ्यूचर क्या होता है Samsung के लिए। बाय द वे मेरा आप लोगों से एक सवाल है Samsung को लेके, आपका Samsung का फेवरेट फोन यहाँ पे कौन सा है? ये बात आप मुझे नीचे कमेंट में बता सकते हैं। वीडियो पसंद है लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो चैनल को अगर तक नहीं किया है तो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.